ताइगर श्रॉफ के फिल्म बागी टू रिलीज हो चुकी है और इस फिल्म में वो अपनी गल्फरिंड दिशा पतानी के साथ नजर आ रहे है साथ इस फिल्म में आपको टाइगर जबदस एक्शन सीन करते हुए भी नजर आएंगे लेकिन कम ही लोग जानते होंगे कि अब रफ एन टफ लुक वाले टाइगर कभी मोटे और अजीब हुआ करते थे जी हाँ, हीरो पंते से बॉलेवोर्ड में अपना डेब्यू करने वाले टाइगर का जन दो मार्च 1990 को जैकी श्रॉफ और आईशा की घर हुआ था और टाइगर का असली नाम जै हेमन श्रॉफ है, जानकारी के लिए बता दें कि जब जैकी श्रॉफ की घर बेटा हुआ तो सुभाष घाई डिरेक्टर उनके घर पहुँचे और टाइगर को देखकर सुभाष ने उनके हाथ में 101 रुपे का शगुन रखते हुए कहा कि ये साइनिंग अमाउंट है और तुम्हारे बेटे को बता रेक्टर मैं ही लॉँच करूँगा जानकारिक लिए आपको बता दें कि आपको जानकर हैरानी होगी कि टाइगर ने आमिर खान को भी ट्रेनिंग दी है जी हाँ दरसल फिल्म धूम 3 की शूटिंग के दौरान टाइगर ने आमिर की बोड़ी बनाने में उनकी काफी हेल्प की थी इसके लावा ही रूपंदी में डेब्यू करने से पहले टाइगर ने तीन साथ फ्लेक्सिबिलिटी एंड मोशन की ट्रेनिंग ली थी साथ ही टाइगर मार्शल आर्ट में भी काफी एक्सपर्ट है नेक्स्नाइं लाइफ निउस्ट्रूम के रिपोर्ट झाल झाल